Information, Entertainment, Employment, Education और लेटेस्ट न्यूज यूट्यूब पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें सत्यमेव न्यूज और प्रेस करें यहाँ बने बैल आइकिन को ताकि आप हमेशा हमारे हर वीडियो से अपडेट रहें नमस्कार आप देख रहे हैं सत्यमेव न्यूज और मैं आपके साथ हूँ निर्बाला राओ हम पेश है खबर दिन भर में इस्वत की खास खबर को साथ आगामी विदानसबा चुनाओं के मद्देने जोर अनू सुचित जाते है तू आरक्षत सीट शा पुरा बनेड़ा विदानसबा क्षेत्र 181 के अती समय दन शील मद्दातन केंद्रो का जिला कलेक्टर और जिला निर्वाचान अधिकारी शुचित्यागी ने मंगलबार को नेरिक्षन कर स्थिती का जायजा लिया और इस दोरान जिला निर्वाचान अधिकारी और जिला कलेक्टर शुचित्यागी ने सांगरिया कस्वे बे सांकला महाला अस्तित अल्प संक्यक परिवार से रूबर होकर आगामी विदानसबा चुनाओं में भए मुवत होकर मद् करने के लिए प्रेरित किया इसा उसर पर शापुरा पुलिस उपादिक्षद भौमाराम शापुरा उप्खार नदिकारी शेतन कुमात्र पाथी फुलिय कला अधान प्रभारी बिहारी लाल पुलिस मैज राप्ता मौजुद रहे नगोर में सरदार वल्लब भाई पतेल की जयनती की प्लक्ष में रन फॉर्वोट रैली का एजन हुआ जिसमें यूवक और यूथियों ने जोर सोट से हिस्सा लिया रैली शहर के विबिनन मार्गों से होते हुई शहर के स्टेडियम तक पहुँची इस से रैली में सैकडों लोग शामिल हुए रन फॉर्वोट रैली के माध्यम से आम जन को भाय मुक्त होकर आगामी विदान सबच चुनाओं में मद्दाताओं को मद्दान करने के लिए प पटेल की 147 नी जहनती पर बाप और आसपास के क्षेत्रों में विबिनन कारेक्रमों का एजन हुआ पटेल की जहनती को राश्ट्री एकता दिवस के रूप में मनाया गया आएजित कारेक्रम में संबोधित करते हुए एस्ट्रियम सुखाराम पिंडेल ने पटेल की जीवनी से प्रेड़ना लेकर उनके आदर्शों को जीवन में अपनाने की बात कही इस अफसर पर राश्ट्री एकता की प्रतिग्या भी की गई नागोर में बधाल सडकों को लेकर मंगलवार को व्यापारियों ने किले की डाल से लेकर शिव बाडी तक रास्ता जाम कर विरोध प्रदर्शन किया व्यापारियों का कहना है कि सिवरिश लाइन का निर्मान होने के बाद वापस सडकों का निर्मान अभी तक नहीं हुआ है जिसके चलते देन बर वाहनों से धूल मिट्टी उड़ती रहती है और दुकानों में रखावा सामान भी खराब हो रहा है जिसका आसर उनकी ग्रहकी पर पढ़ रहा है और काफी नुकसान भी इस वज़े से उन्हों उठाना पढ़ रहा है व्यापारियों का ये भी कहना है कि सडक निर्मान का कारे तुरंत शुरू किया जाए जिससे आम जन को राहत मिल सके स्वीप कारिक्रम के तहट उठान कारे लएब बाप में EVM और वीवी पैट मेशीन का प्रदर्शन कर विकास अधिकारी डॉक्टर दीपक शर्माने कारिक्रम की जानकारी दी शर्माने आगामी विदानसवाच चुनाओ को लिकर चर्चा करते वे अधिकारियों और कर्णचारियों से मद्दान शत् प्रतिश्यत मद्दान के लिए मद्दाताओं को प्रेरित किया इस अवजर पर उपकंड अधिकारी सुखाराम पिंडेल तैसिलदार रंचोड लाल म अधिक्वाल जल्दाय विबाके अधिकारी नीरज राजपूत और सहाय कभियंता सही राम विश्ण यादी उपस्तित रहे कभांध्य कोई में नगर और ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के साइख तत्वा उधान में पूरो प्रधानमंत्री आरल लेडि स्वर्गिय इंदिरा गांधी की पुर्धामों प्रधानमंत्री स्वर्गिय सदार वल्लभाः पतेल की जयंती गांधी पार्ग में शहिद दीवस क के रूप में मनाई गई घरक्रम को संबोधित करते हुए PCC के महासचे उजी आर खटाना ने कहा कि इंद्रा गांधी ने देश के सभी बैंक को काईकी करन किया और जनसंक्या व्रद्धी पर रोक लगाई उन्हाने पूरे देश की एकता और अखंडता के लिए अपने जीवन को देश के लिए समर्पित कर दिया सिकंद्रा चौरा है कि मानपुर रोड पर रागीर को एक ट्रक ने गुचल दिया जिससे रागीर की मौके पर हिम्रत्य हो गई और सड़क पुरी तरह से जाम हो गई पुलिस मौके पर पांची और सड़क पर बिख्रे विश्व के टुक तक बीस दिन के अंतराल में दर्जनों लोगों की जान जा चुकी है इसके बावजूद भी प्रशासन द्वारा स्पीड ब्रेकर नहीं बनाये जाने से वहां चालक मौत की अगोश में आ जाते हैं फूलिया कलास्थित सुदर्शन राज के विद्याले में सरदार वल्लब भाई पटेल की जैनती को राश्ट्री एकता दिवस की रूप में मनाया गया मुक्य अधिती उपखंड अधिकारी भावर लाल कासोट या ने विद्यार्तियों को एक साथ राश्ट्री एक तकी शपत दिलाई इस दोरान वी भिन्न विद्याले के विद्यार्तियों ने सरदार वल्लब भाई पटेल की जैनती पर कवितायें और उनके जीवन काल की घटनाओं की बारे में बताया इस अवसर पर भसंद कुमार नौलखा, प्रशाल्त चौधरी, कैलाश टेल राधी समस्त विद्याले स्टाफ उपस्तित रहा राश्टान लोक सेवा आयोक की और से वरिष्ट अध्यापक भरती के दूसरे चरण में ग्रुप B में आज सामान्य ग्यान का पेपर हुआ ग्रुप जयापर में परिक्षा के लिए 2008 परिक्षा केंदर बनाए गए जिसमें 78,150 सब्यर्थी पंजिक लिए जिसमें 62,325 सब्यर्थियों ने परिक्षा दी परिक्षा का आजन सुबर 10 बजे से 12 बजे तक किया गया और नकल्चियों पर लगाम लगाने के लिए प्रशासन पूरी तरह से मुस्ताइद नजर आया परिक्षा में इस बार इंटरनेट सेवा को बंद नहीं किया गया आई पीएस हरी प्रशाद सर्मा आज भले ही राजकिये सेवा से रिटार हो रहे हैं पर जनता इने आराम से बैटने नहीं देगी और यहीं वज़ा है कि शर्मा के घर के आगे हजारों की तादाद में और जनता की समस्याओं का निराकरन कर रहे हैं लोगों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए आगामी विदान सभा चुनाओं में आई पीएस शर्मा का ताल ठोकना लाजमी दिखाई दे रहा हैं साथी राजड़े दे गलियारों में आई पीएस शर्मा को लेकर कयास ल पूरु प्रदान मंत्री सरदार वल्लब भाई पटेल को याद किया गया आज पूरु प्रदान मंत्री इंद्रगालदी की पुन्यति थी है तो वही सरदार पटेल की जहनती भी है गिदानिया व्लोग कॉंग्रेस अद्यक्ष महर सिंग 16 नाकिया देक्षता में हुए इस क पूरु परदान मंत्री सरदार वल्लब भाई पटेल जी की जहनती मनाई गई है और इस उपलक्स में विचार गोश्टी रखी गई है इंद्रा जी के बताये गए मारक पर और सरदार जी के बताये गए मारक पर कॉंग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए हर कारिये करता आगे बड़े जैपर के जीला कलेक्च्रीट परिसर में सरदार वल्लब भाई पटेल की जहेत्ती धोंधाम से मनाई गई वहीं पुषपांजली कारिक्रम में जीला कलेक्टर सथ आत महाय जन और ओप जिला कलेक्टर सहीत कर्मचारियों ने सरदार वलबाई पटेल की प्रतिमा पर पुष्पान जली अर्पित कर जिला कलेक्टरियों की कर्मचारियों ने राष्ट की एकता, खंडता और सुरक्षा को बनाये रखने की शपतली इसको साथ इस बुलेटिन में इतना ही देश दुनिया की ताजरीन खबरों के लिए आप देखते रहें इस सत्य में उन्यूस हमेशा सच के साथ